DSS-SB Stenographer Test Series कुल शब्द 2012 प्रतिलिकन संक्या पांच कती सौशब प्रतिलिकन बी रेडी 3, 2, 1 स्टार्ट महदै सितंबर 2021 में MBBS चात्रों का प्रवेश भारी रकम लेकर यह कहकर दिया गया कि आपको यहीं से पूर्ण शिक्षा देकर MBBS की डिग्री दी जाएगी जो की भारतिय चिकित्सा परिशद में नमांकित होकर परिक्षा देने हेतू मान्य होगी लेकिन सितंबर 2001 से वर्ष 2004 तक की शिक्षा गुंटोर में कराने के बाद आगे की पढ़ाई हेतू चात्रों को दो वर्ष की शिक्षा के लिए तंजानिया भीज दिया गया विराम चात्रों ने जहां से कालेज प्रबंधन के द्वारा अंतरास्ट्रिय चिकित्सा और तकनी की विश्व विद्याले आंतरप्रदेश द्वारा 2004 तक जो पढ़ाई की है वह उसका प्रमान पत्र चात्रों को जारी नहीं कर रहा है जिसके कारण हजारों चात्रों का रजिश्ट्रेशन भारतिय चिकित्सा परिशत डॉक्टर के रूप में नहीं कर रही है इस वजह से भी सभी छात्रों का भविश्य अंदकार में हो गया है यह भी संग्यान में आया है कि उप्रोक्त संस्थान अपने लाब के लिए गुंटूर के अंतराश्ट्रिय चिकिस्सा और तक्नीकी विश्वविद्यालाई का नाम बदल कर कस्तूरी मेडिकल कालेज करा करके नए नाम से रजिस्ट्रेशन करा रही है पैरा महोदय मेरा आपसे अनुरोध है की संपून प्रक्रण की उच इस तरिय जाच करा कर दोशी कालेज प्रबंधन के खिलाफ कार्यवाही करके प्रबंधन की शिक्षा प्राप्त करने गए मेडिकल चात्रों का कालेज प्रबंधन द्वारा प्रमानपत्र जारी कर चिकित्सा समीती को रजिस्ट्रेशन नंबर जारी कराने के निर्देश दिये जाएं जिससे हजारों चात्रों का भविश्य खराब होने से बच सके इस प्रक्रण को कुछ चात्रों द्वारा हैदराबाद उच्चिन एले में उठाए जाने पर हैदराबाद हाई कोर्ट न चात्रों के खित में निर्णाय भी दिया है लेकिन चिकित्सा समीती सुप्रीम कोर्ट में जाकर इस मामले को उलजाना चाहती है मेरा आप से अनुरोद है कि इस मामले में हजारों चात्रों को नियाय देने की क्रपा करें पैरा अध्यक्ष महोदय मैं एक छोटी सी बात बताना चाहती हूँ कि जैपुर शहर में इस समय यातायात की समस्या बहुत गंभीर है अब यह बात सत्य है कि इस सदन में यातायात की समस्या का कोई संबंद नहीं है आज बैंक बड़े प्रेम पूर्वक उदारता पूर्वक लोगों को धन दे रहे हैं गाडी भी खड़ी रहती है कि चाभी भी ले जाओ और पैसे भी ले जाओ विराम मैं यह निवेदन करना चाहता हूँ की जैपूर में सुगम यातायात प्रथम चरण में 479 करोड रुपिये की लागत से बस परियोजना बनी है जवाहरलाल नहरू पुनर निर्मान मिशन के तहत यह योजना के आधार पर क्रियन वित की जाएगी इस योजना के तहत शहर में उच्च शमता युक्त आधुनिक बसे राहगीरों को उनके गंतव्य तक पहुंचाएंगी इसके लिए शहर में 42 किलोमीटर लंबा कॉरिडॉर सरकारी छात्रावास से एरपोर्ट तक निर्मित किया जाएगा मेरी केंदर सरकार से मांग है की यह योजना उनसे संबंधित है राज्य सरकार ट्रैफिक को नियंतरन करने के नाते प्रयास तो कर रही है लेकिन मेरी केंदर सरकार से प्रार्थना भी है की यह परियोजना जो जवाहरलाल नहरू जी के नाम पर बनाई गई है उसको कारियनवित करने के लिए भारत सरकार भी कुछ रकम दे तो यह है योजना जल्दी सफल हो सकेगी विराम जैपुर में ट्रैफिक की समस्या जो गंभीर रूप धारन कर रही है उस समस्या का भी समाधान हो सकेगा आपने मुझे बोलने का समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद पैरा महुदय बाकी सदस्यों के लिए 10 मिनट का समय था और उन्होंने 40 मिनट का समय लिया है पुलिस को आधुनिकी करण करने का करिक्रम वर्ष 1989-90 से चल रहा है यह सही है कि आधुनिकी करण एक बार में हो जाने वाली प्रक्रिया नहीं है 25 सालों से चल रही प्रक्रिया है लेकिन मैं यह भी मानता हूँ कि कई ऐसे राज्य हैं जिन्होंने पूरी तरह से अपनी पुलिस को आधुनिक किया है आप एक भी ऐसा राज्य दिखा दीजिए जहांके लोग कह सकें कि पुलिस ही हमारी मित्र है पुलिस के पास काफी पिश्वास के साथ जा सकते हैं इसलिए आधुनिकी करण का कारिक्रम तभी सफल होगा जब इस तरह के बदलाव पुलिस के दिल में आएंगे पुलिस में कांस्टेवल की भरती प्रशक्षन की तरफ ध्यान देने की अवशक्ता है और इसके साथ पुलिस की वर्तमान दशा दिशा की तरफ ध्यान देने की भी अवशक्ता है हम सब चीजों के लिए पुलिस से अपिक्षा करते हैं और पुलिस में खास तोर से सिपाही वहांचालक और चप्रासी ही गोलियां जेलते हैं लेकिन आज उनके रहने की व्यवस्था नहीं है उनके परिवार के लिए सुरक्षा नहीं है इसलिए इस ओर भी ध्यान देने की अवशक्ता है पैरा अध्यक्ष महोदय मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि भारत में आतंकवाद से लड़ने के लिए कब हम राजनीती से उपर उठकर काम करेंगे क्या हम यह सोचना चाहते हैं कि अगर हम आतंकवाद के खिलाफ बोलते हैं तो इससे कोई नाराज होगा हम आतंकवाद के खिलाफ बोलेंगे तो सिर्फ पाकिस्तान नाराज होगा यदि आप आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे तो हिंदोस्तान से मोहबत करने वाला कोई भी व्यक्ती चाहे उसकी पूज़ा पद्दती कोई भी हो कोई नाराज होने वाला नहीं है लेकिन आपको लगता है कि अगर आतंगवाद के खिलाफ आप बोलेंगे या कुछ कार्यवाही करेंगे तो उससे कोई नाराज होने वाला है मैं आपके माध्यम से सरकार से अनुरोद करना चाहता हूँ कि पहे कश्मीर पर राजनीती बंद करे कश्मीर में किसकी सरकार आए यह महत्वपूर्ण नहीं है जब NDA की सरकार थी तब हमारी नेता अटल बिहारी वाजपेई जी ने कभी यह परवाह नहीं की कि वहां कौन मुख्यमंत्री है किसकी सरकार है हम लोग कश्मीर की सरकार को किसी पार्डी की सरकार के तौर पर नहीं देखते हैं वह भारत की प्रतिनिधी हैं हम उस सरकार को राजनीती से उपर उठकर देखना चाहते हैं लेकिन यह सरकार वहां पर राजनीती कर रही है पैरा महोदै मैं आपके माध्यम से ग्रह मंत्री जी से कहना चाहता हूँ कि कश्मीर के मामले में नरम नीती पर चलने वाली जो आपकी सरकार है इसको जनता कभी माफ नहीं करेगी इसलिए आप और ज़्यादा सक्ती अपनाएं ग्रह मंत्री जी से मुझे पूरी अपेक्षा है ग्रह मंत्री जी देश के पती सामान्य छवी रखे लेकिन आतंकवादियों में इनके नाम से डर होना चाहिए आतंकवादियों के मन में उनके नाम से आतंक पैदा होना चाहिए यह संदेश नहीं जाना चाहिए कि कांग्रेस की सरकार सरल कानुन बना कर आतंकवादियों का मनोबल बड़ा रही है विराम जब मैं बात करता हूँ तो मुझे लगता है कि आतंकवाद के विशे पर पूरा संबाद एक होगा पुन विराम